नमस्कार, हरिभूमि न्यूज बुलेटिन में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज की वीडियो में हम सबसे पहले बात करते हैं haryana congress की। congress हाईकमान ने मुख्यमंत्री पद को लेकर चल रहे घमासान को रोकने का फार्मूला तैयार कर लिया है। सत्ता में वापसी का सपना देख रही congress भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा में से किसी एक को haryana सरकार की चाबी सौंपेगी। हाईकमान ने congress के दोनों बड़े नेताओं से कहा है कि वे एकजुट होकर विधानसभा का चुनाव लड़ें ताकि भाजपा को ज्यादा से ज्यादा सीटों पर हराया जा सके। नए फॉर्मूले के अनुसार रणदीप सुरजेवाला, बीरेंद्र सिंह और कैप्टन अजय यादव को भी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी जाएगी। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पद को लेकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा में जंग छिड़ी हुई है। दोनों नेता कई बार खुद को भावी मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट कर चुके हैं। कुमारी शैलजा कई बार भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर आरोप भी लगा चुकी हैं कि वे उदय भान और दिल्ली में बैठे नेताओं के साथ मिलकर उन्हें चुनौती देने का काम कर रहे हैं। congress में बढ़ रही गुटबाजी को लेकर पार्टी आलाकमान समय-समय पर अपने नेताओं को लताड़ भी लगाता रहता है, लेकिन मुख्यमंत्री पद की दावेदारी को लेकर कई नेता आलाकमान की भी नहीं सुनते। अब congress आलाकमान ने मुख्यमंत्री पद को लेकर चल रहे घमासान को रोकने का फार्मूला तैयार कर लिया है। माना जा रहा है कि नए फॉर्मूले से गुटों में बटी congress का घमासान रुक गया है। और अब बात करेंगे भाजपा की। भाजपा में टिकट वितरण को लेकर घमासान खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली के बाद आज भाजपा के वरिष्ठ नेता संजय भाटिया ने भी चुनाव लड़ने से मना कर दिया। दोनों बड़े नेताओं की चुनाव न लड़ने की घोषणा से पार्टी के कई बड़े नेता हैरान हैं। संजय भाटिया जैसे नेता का जीटी बेल्ट में अच्छा खासा प्रभाव है। जहां दूसरे नेता टिकट पाने के लिए दिन भर दिल्ली के चक्कर लगा रहे हैं, वही टिकट के प्रबल दावेदार संजय भाटिया ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया है। भले ही भाजपा के प्रदेश प्रभारी संजय भाटिया के चुनाव न लड़ने को त्याग का प्रतीक बता रहे हों, लेकिन सच्चाई यह है कि संजय भाटिया पर चुनाव न लड़ने का दबाव बनाया गया है। वे काफी समय से भाजपा हाईकमान की गुड लिस्ट से बाहर चल रहे हैं। congress और भाजपा के बाद अब खबर haryana के दूसरे आया राम गया राम की। जी हां, हम बात कर रहे हैं टोहाना के पूर्व विधायक देवेंद्र बबली की। एक साथ कई पार्टियों का समर्थन करने वाले जेजेपी के बागी विधायक देवेंद्र बबली ने आज दिल्ली में जाकर बीजेपी का दामन थाम लिया। आपको बता दें कि बीजेपी से पहले वे congress ज्वाइन करने भी गए थे, मगर वहां बात नहीं बनी। congress प्रभारी deepakbabaria ने उन्हें यह कहकर भगा दिया कि आप तो हमारी पार्टी के बेसिक मेंबर भी नहीं हैं, तो congress का टिकट कैसे दे दे भाई साहब। उन्होंने अपनी पार्टी जेजेपी से बगावत कर लोकसभा चुनाव में कुमारी शैलजा के पक्ष में वोट मांगे थे। उन्हें पूरा भरोसा था कि शैलजा के लिए वोट मांगे हैं तो congress भी उन्हें इनाम जरूर देगी, लेकिन congress ने उन्हें घास भी नहीं डाली। congress से मायूस होने के बाद बबली साहब भाजपा की शरण में पहुंच गए हैं। बबली साहब पिछले चुनाव में टोहाना से जेजेपी की टिकट पर विधायक बने थे।
और पंचायत मंत्री भी रहे, लेकिन लोकसभा चुनाव से पहले जेजेपी और बीजेपी का गठबंधन टूटते ही उनका मंत्री पद चला गया। तब से वे इधर उधर घूम रहे हैं। अब बात करेंगे पूर्व मुख्यमंत्री व इंडियन नेशनल लोकदल के प्रमुख नेता ओम प्रकाश चौटाला की। विधानसभा चुनाव के बीच आय से अधिक संपत्ति के मामले में दोषी करार दिए गए ओम प्रकाश चौटाला आज दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश हुए। चौटाला पर अज्ञात सोर्स से दो पॉइंट इक्यासी करोड़ रुपए की चल और अचल संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। आपको बता दें कि 2019 में प्रवर्तन निदेशालय ने चौटाला की तीन करोड़ अड़सठ लाख रुपए की संपत्ति को जब्त किया था। इन संपत्तियों में चौटाला के फ्लैट, प्लॉट और जमीन शामिल थे। जब्त की गई संपत्तियां नई दिल्ली और haryana के पंचकुला और सिरसा जिले में हैं। पूर्व सीएम ओम प्रकाश चौटाला को जेबीटी घोटाले में 10 साल की सजा भी हो चुकी है। उन्होंने दिल्ली की तिहाड़ जेल में अपनी सजा पूरी की थी। और अब खबर क्राइम की। हिसार के गांव महजत में मां बेटे की हत्या का मामला सामने आ रहा है। चौदह वर्षीय बच्चे का शव फर्श पर पड़ा मिला, वहीं उसकी मां का शरीर फंदे से लटका था। महिला के चेहरे और सिर पर चोट के निशान पाए गए हैं। दोनों शवों के आसपास खून भी बिखरा मिला, जिस कारण इसे हत्या का मामला माना जा रहा है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। इस मामले में अभी तक किसी की गिरफ्तारी की सूचना नहीं है। अब haryana के लिए एक और अच्छी खबर आई है। बहादुरगढ़ के बेटे योगेश कथुनिया ने पेरिस पैरा ओलंपिक में रजत पदक जीतकर haryana के गौरव को चार चांद लगा दिए हैं। योगेश ने लगातार दूसरे पैरा ओलंपिक में सिल्वर जीता है। इससे पहले योगेश ने टोक्यो पैरालंपिक में भी सिल्वर जीता था। पेरिस पैरालंपिक में भारत के मेडल की संख्या अब आठ हो गई है। भारत ने अब तक एक गोल्ड, तीन सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। योगेश कथुनिया की जीत की खुशी में उनके परिवार ने मिठाइयां बांटी। पूरे शहर में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है। अब अंत में खबर किसान आंदोलन को लेकर चर्चा में रहने वाले शंभू बॉर्डर की। शंभू बॉर्डर अभी भी नहीं खुलेगा। आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि इस मामले का कोई हल नहीं निकल रहा है। हम एक बार फिर यह अधिकार कमेटी को दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस बार कमेटी में पंजाब और haryana के और अधिकारियों को भी शामिल कर रहे हैं। कोर्ट ने कमेटी से कहा कि हाई पावर कमेटी आंदोलनकारी किसानों के बीच पहुंचकर अपने ट्रैक्टर हटाने का अनुरोध करे। इसके साथ ही कोर्ट ने कमेटी को सलाह दी कि इस मामले का राजनीतिकरण न किया जाए। पिछली दो सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने शंभू बॉर्डर की एक ही लेन को खोलने को कहा था। इस मामले को लेकर किसानों की पंजाब haryana के अधिकारियों से मीटिंग भी हुई, लेकिन समस्या का कोई समाधान नहीं निकला था। haryana की मुख्य खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। खबर को अगर विस्तार से जानना है तो हरिभूमि अखबार पढ़ें।